दोस्तों, अभी Israel और गाजा की वॉर सीज फायर करवाने के लिए मिस्र की राजधानी काहिरा में एक मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई है। लेकिन क्या दोस्तों, इन सब मीटिंग्स का इस वॉर पर कोई प्रभाव भी पड़ने वाला है? मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि दोस्तों, एक तरफ ये मीटिंग चल रही थी और दूसरी तरफ हिजबुल्लाह ने Israel पर 320 रॉकेट से हमला किया है। हिजबुल्लाह एक टेररिस्ट ग्रुप है जो अपने आप को लेबनान से ऑपरेट करता है। लेकिन दोस्तों, हिजबुल्लाह ने Israel पर हमला किया ही क्यों? अगर ये हमला ईरान करता तो समझ में भी आता है कि वो हानियन का बदला लेना चाहता है, लेकिन अभी तक ईरान ने तो ऐसा कुछ किया नहीं। तो दोस्तों, समझते हैं कि हिजबुल्लाह ने Israel पर इतना बड़ा अटैक क्यों किया। तो दोस्तों, हुआ कुछ ऐसा कि Israel 30 जुलाई को लेबनान के बेरूत में एक एयर स्ट्राइक करता है और इस एयर स्ट्राइक में हिजबुल्लाह का टॉप कमांडर मारा जाता है, जिसका नाम था फुआद शुक्र। अब इस अटैक के बाद हिजबुल्लाह अपने कमांडर का बदला लेना चाहता था, ठीक वैसे जैसे ईरान लेना चाहता है। ईरान के नेता हर दिन Israel को धमकियां देते रहते हैं कि एक दिन Israel पर बहुत बड़ा अटैक करेंगे, हम हमारा बदला पूरा करके रहेंगे। और दोस्तों, हिजबुल्लाह ने जो 320 रॉकेट से हमला किया, यह हमला कोई छोटा हमला नहीं था। इस हमले के बाद Israel के रक्षा मंत्री योव गैलेंट ने Israel में 48 घंटों के लिए इमरजेंसी लगा दी है। और दोस्तों, अब ये वॉर Israel गाजा तक सीमित नहीं है। अगर इस वॉर में कोई डायरेक्ट इन्वॉल्व हुआ है तो वह है लेबनान। अब ये वॉर Israel और लेबनान के बीच भी चल रही है। अब देखो दोस्तों, Israel को अमेरिका का फुल सपोर्ट है। तो अमेरिका ने ओमान की खाड़ी में मौजूद अपने दो एयरक्राफ्ट कैरियर और युद्धपोतों को पहले Israel की सीमा पर तैनात कर दिया, क्योंकि दोस्तों इन 48 घंटों में हिजबुल्लाह Israel पर फिर से एक बार बड़ा अटैक कर सकता है। अब Israel पर इतना बड़ा हमला हो गया तो Israel तो चुप रहने वाला है नहीं। तो Israel ने जवाबी कार्रवाई में हिजबुल्लाह के रॉकेट लॉन्चर साइट्स पे ही अटैक कर दिया। दोस्तों, अभी दुनिया में दो मेजर वॉर चल रही है और वो दुनिया को किस ओर लेके जाएगी इसका कोई अनुमान भी नहीं लगा सकता। दोस्तों, अभी नरेंद्र मोदी यूक्रेन की यात्रा करते हैं और उस यात्रा के दौरान जब zelensky और मोदी की बातचीत होती है तो पता है zelensky क्या कहता है? अगर इंडिया रशिया से क्रूड ऑयल लेना बंद कर दे तो शायद ये वॉर रुक सकती है। मतलब हम रशिया से क्रूड ऑयल ले रहे हैं इसलिए ये वॉर चल रही है, क्योंकि हम क्रूड ऑयल ले रहे हैं तो रशिया की इकोनॉमी टिकी हुई है, zelensky का ये कहना है। लेकिन हम पेमेंट कर किस में रहे? हम तो डॉलर में पेमेंट कर ही नहीं रहे, हम तो रुपीज़ में पेमेंट कर रहे हैं। उसका रशिया क्या ही कर लेगा? उन पैसों को रशिया कल को इंडिया में इन्वेस्ट करेगा। लेकिन दोस्तों, शायद ये बात zelensky की बौद्धिक क्षमता से परे है। जब हम रशिया से क्रूड ऑयल लेना शुरू किए थे तब वेस्टर्न कंट्रीज ने हमारे ऊपर बहुत प्रेशर बनाया था और ठीक यही चीज़ zelensky की बातों में भी झलकती है। zelensky खुद से ये चीज़ें नहीं कह रहा, zelensky वो बातें कर रहा है जो वेस्टर्न कंट्रीज उसको कहने को कहती है। सच बताऊं तो zelensky अब एक कठपुतली है जो वेस्टर्न कंट्रीज के इशारों पे नाच रहा है, वो एक वेस्टर्न कंट्रीज का पपेट है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर इस टॉपिक पे और कोई मेजर अपडेट्स होती है तो मैं इसके लिए और वीडियोस ले आऊंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपको ऐसी अपडेटेड वीडियो देखनी है तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो। मैं आपके लिए हर एक अपडेटेड वीडियो लाता रहूँगा।